नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल mamtasway में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह ज़रूर लिखिए। तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि दिवाली में जब हम पूजा करते हैं, आप लोग बोले हैं दिवाली पूजन करके दीदी दिखाइए, तो वो भी मैं कोशिश करूँगी कि आप लोग को दिखाऊं, लेकिन थोड़ा सा मैं जल्दी से आप लोग को बता देती हूँ कि माता लक्ष्मी जी को हमें मतलब जैसे आपने दुर्गा जी के लिए खो-, khoichha भरा था ना, ठीक उसी प्रकार से हमें माता लक्ष्मी जी की khoichha में क्या-क्या डालनी चाहिए, क्योंकि किसी भी माता को ना बिना khoichha का हमें अपने घर से विदा नहीं करनी चाहिए। और khoichha का प्रसाद का क्या करना है वो भी मैं आपको ज़रूर बता दूंगी, क्योंकि आप लोग उस बार बहुत पूछ रहे थे और वो चीज़ मैं नहीं बताई थी, तो आज मैं बता दूंगी कि khoichha के प्रसाद को क्या करना है, ब्राह्मण को देना है कि खुद खाना है। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि khoichha में हमें देना क्या है, कौन सी पांच चीज़ें हमें khoichha में देनी है, तो उन चीज़ों के बारे में सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ। और आप सभी को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं, wish you all a very happy Diwali in advance. तो चलिए शुरू करती हूँ। तो ये है, देखिए ये है धान जी। अगर आपके पास धान है जिससे चावल बनता है, वो धान अगर है, सबको मालूम होगा धान होता क्या है, तो वो धान भी आप माता को khoichha में दे सकते हैं। चावल नहीं दिया जाता है, ठीक है। अगर ना मिले तब ठीक है, देखिएगा पीला चावल रंग के दे दीजिएगा, लेकिन अगर चावल आपको धान मिल जाता है तो आप धान ही कोशिश कीजिएगा देने के लिए। तो ये है ना धान का ये लावा है, ठीक है, ये धान को मतलब भून के और इसमें से ये लावा निकला है, जो कि दिवाली में चढ़ाना बहुत अधिक शुभ होता है, तो ये लेना है, ठीक है। और साथ में आपको लड्डू लीजिए या कोई और भी मिठाई लीजिए। तो ये मैं ना माता के लिए ये मिठाई ली हूँ, आप चाहे तो पांच तरीके का भी मिठाई ले सकते हैं या लड्डू ले सकते हैं या जो आपकी मर्जी हो वो आप ले सकते हैं। तो ये मिठाई हो गई। दूसरी चीज़, सबसे शुभ चीज़ जो कि आपको मालूम है, हल्दी। हल्दी आप ज़रूर लीजिएगा, किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत हल्दी से ही होती है और बेटी बहन किसी के भी khoichha में आपको हल्दी ज़रूर देनी चाहिए, ठीक है। तो ये हो गई हल्दी। आप चाहें अगर ये नहीं है तो पाउडर वाला भी हल्दी ले सकती हैं, लेकिन लीजिएगा ज़रूर। अगली चीज़ क्या हो गई, ये दुर्वा। देखिए दुर्वा भी चाहिए, khoichha में सबसे शुभ इसको माना जाता है। तो ये जो मुझे मिला वही मैं लाकर आपको दिखा रही हूँ, इतना फ्रेश नहीं मिला है, तो ये दुर्वा हो गया khoichha में डालने के लिए। अगली चीज़ क्या हो गई, पांचवी चीज़, तो वो हो गया मुद्रा, द्रव्य जो बोलते हैं ना, तो ये आप अपने इच्छा के अनुसार जितना भी चाहें ले सकते हैं। तो ये हो गई, तो पांच चीज़ें हो गई, एक दो, ये तीन, चार, पाँच। और ये कभी भी सम संख्या में नहीं दिया जाता है, एक रुपये का एक कॉइन रख लीजिएगा। तो इतनी सब चीज़ें माता को हमें खोइछा में देनी है दिवाली के दिन। अगर आप चाहें तो और भी मिठाइयाँ वगैरह लेकर मिट्टी के बर्तन भी खरीद के आते हैं, छोटे मटके, उसमें भी भरकर लक्ष्मी माता को हम खोइछा में डालते हैं, ठीक है। और बिंदी सिंदूर अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, लेकिन उतना ज़रूरी नहीं है, दुर्गा जी को ही चढ़ाया जाता है। माता लक्ष्मी को आप इतना ही डालिएगा। और जनेऊ डालिएगा गणेश जी को, गणेश जी को जनेऊ जरूर उनके गले में कंधे पर पहना दीजिएगा, जो कि मैं अपने वीडियो में बता चुकी हूँ। तो इसको डालने कैसे है तो ये भी मैं बता देती हूँ। तो देखिए इसको ना ऐसे करके पांच बार किसी भी पीले या लाल कपड़े पे माता को ना पांच बार ये धान का लावा आपको डालनी है। एक बार हो गया, दोनों हाथों से दीजिएगा, दो बार, और ये तीसरी बार, और ये चौथी बार, और ये जो हो गया पांचवी बार, ठीक है, पांच बार हो गया। और ये पूरी थाली को उठाकर मैं बता चुकी हूँ, दुर्गा पूजा में नवरात्रि में बताई थी कि पूरी थाली को इसमें पलटना नहीं है। इस जो बच गया ये हम अपने भंडारे में डालेंगे। और किसी को भी khoichha दीजिए, बेटी को दीजिए, माताओं को दीजिए, जो ही देवी दुर्गा को, तो आप उसमें से क्या कीजिएगा, दो बार ऐसे निकाल लीजिएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है ना, दो बार जरूर निकाल लीजिएगा। कई सारी मेरी बहनें बोली थी कि दीदी हम दो बार निकालना भूल गए थे जल्दी में, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, भूलिएगा मत, शुभ होता है, पूरा धन अपना किसी को नहीं देनी चाहिए, अपनी लक्ष्मी थोड़ा सा दो बार निकाल लीजिएगा। और थाली को कभी भी पलटिएगा मत, देखिए मैं कई बार समझा दे रही हूँ। और इस पूछते हैं आप लोग कि इसका क्या करेंगे, तो ये चीज़ ना अपने, या तो आप लोग अपने, ये तो चावल में मिला नहीं सकते, इस जगह पे चावल रहता तो हम अपने भंडारा में डाल देते हैं, मतलब ड्रम में चावल में, लेकिन इसको आप ना अपने घर में रख लीजिएगा, बाद में खा जाइएगा, ठीक है। और उसके बाद से इस पर हमें हल्दी देनी है, इसकी जगह आप पाउडर वाली भी हल्दी ले सकते हैं, ठीक है। तो हल्दी हो गई और ये हो गया दुर्वा। देखिए देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है, लग रहा है सच में किसी बेटी को विदा किया जा रहा है। तो लक्ष्मी जी को दिवाली के दिन आप ज़रूर दीजिएगा। और ये हो गया मुद्रा, द्रव्य भी मैं डाल दी, आप अपनी इच्छा के अनुसार इक्यावन, एक सौ एक जितना आपको देना है दे सकती हैं। और ये हो गई मिठाई, तो मिठाई मैं डाल नहीं रही हूँ, लेकिन आप ऐसे उनके खोइचा में भर दीजिएगा। लड्डू लीजिएगा इसके जगह तो और भी बढ़िया है, लेकिन मैं लड्डू नहीं था मेरे पास, जो था उसी से मैं दिखा दी। तो ये हो गया। और डालने के बाद ना इसको ऐसे पकड़ के बड़ा कपड़ा थोड़ा सा लीजिएगा, लाल या पीला, इसको बांध दीजिएगा माता के पास ना, ऐसे करके इसको बांध दीजिएगा और छोड़ देनी है। दिवाली के दिन जो ही हम माता को चढ़ाएंगे लक्ष्मी जी को, उसी रात हमें उठानी नहीं चाहिए, अगले दिन हम उठाते हैं। तो ठीक है, आप वहीं छोड़ दीजिएगा इस प्रकार से डाल के।
फिर आप लोग पूछते हैं कि इस प्रसाद का, खोइचे का हम क्या करेंगे, तो देखिए khoichha को ना खुद खाया जाता है। ये माता का जो khoichha है ये खुद खाया जाता है, तो आप लोग इसको खुद इसका प्रसाद खाइएगा, बच्चों को दे सकती हैं। और ऐसे khoichha अगर बहन और बेटी अपने ससुराल लेकर जाती है तो वहाँ उनके घर जो ननद रहती हैं, आस पड़ोस या रिश्तेदार नातेदार की बेटी लोग, वही लोग khoichha खोलते हैं और उन्हीं का ये सब कुछ हो जाता है। लेकिन अभी हम ये किसको देंगे, तो ये हम खुद खाएंगे, ये किसी को दिया नहीं जाता। और जो पैसा है ये आपके घर में अगर लड़की होगी, कन्या होगी, तो उसको दे दीजिएगा, कुछ खरीद कर इससे खा लेगी या अपने लिए खरीद लेगी, ठीक है। अब आपको कोई डाउट नहीं होगा। आशा करती हूँ कि सारी बातें आप लोग के समझ में आ गई होंगी कि khoichha कैसे देना है, khoichha किसको आ, मतलब देने के बाद क्या करना है उसका, और khoichha कब उठानी है। तो अगले दिन जो विधि विधान आपको करना है, विसर्जन करना है, उठाना है, सारे मतलब नियम जो है माता रानी का अगले दिन दिवाली में किया जाता है। उसी रात आपको कुछ भी नहीं उठानी चाहिए और एक दिया वहाँ ज़रूर जला कर रखिएगा, मतलब पूरी रात जले, शाम से लेकर रात तक जलनी चाहिए। माता को हमें उस दिन अंधेरा में लक्ष्मी माता को नहीं रखनी है, ठीक है। और सिंदूर तिलक सब लगा दीजिएगा, khoichha इस प्रकार से भर के बांध दीजिएगा, पक्का बांध के वहीं छोड़ दीजिएगा, अगले दिन खाइएगा, ग्रहण कीजिएगा प्रसाद स्वरूप में। तो अभी आशा करती हूँ कि आप लोग को मेरी सारी बातें समझ में आ गई होंगी। जो बातें लास्ट टाइम रह गई थी, आप लोग बार-बार क्वेश्चन पूछ रहे थे, लेकिन इस बार मैं अपने तरफ से पूरी कोशिश की हूँ कि आपको पूरा अच्छे से समझा दूँ। तो यहीं तक का था हमारा वीडियो। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आप लोग को थोड़ा सा लाभ मिलेगा। तो फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और एक बार प्रेम से बोलिए लक्ष्मी माता की जय, श्री गणेश जी की जय।